हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am working as a lifestyle physician in South Delhi Chhatarpur. Last two decade से एज ए फिजिशियन मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ और आज हम बात करेंगे कि सेक्स से पहले कॉफ़ी लेने से क्या सेक्स कमज़ोरी दूर हो सकती है, क्या इरेक्टाइल डिसफंक्शन या जो फंक्शनल वीकनेस है या सेक्सुअल वीकनेस है, क्या कॉफ़ी का कोई डायरेक्टली कंट्रीब्यूशन है, क्या उससे कुछ फ़ायदे होते हैं, क्या आ, उसका बेनिफिट या स्टिमुलेशन जो आता है कॉफ़ी का, क्या उससे सेक्सुअल पावर को इन्हांस किया जा सकता है, टाइम को बढ़ाया जा सकता है और सेक्स के परफॉर्मेंस में इसका क्या कंट्रीब्यूशन है। तो सबसे पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अल्कोहल हो, कॉफ़ी हो या फिर और बहुत सारी medicine हो, आजकल सोशल मीडिया पे आप जाएंगे, अक्रॉस the social media लगभग sixty percent more than seventy percent भी हो सकता है video में कोई साइंटिफिक, कोई रीज़नेबल, कोई क्लिनिकल या कोई medical नॉलेज या कोई स्पेसिफिक नॉलेज नहीं होती है। केवल एक viral करने के लिए आपको बहुत सारे video मिल जाएंगे जिसमें कि कॉफ़ी के साथ ये मिला के पी लो, कॉफ़ी के साथ ये मिक्स कर लो, कॉफ़ी के साथ ऐसा कर लो तो सेक्सुअल पावर डबल हो जाएगी, चार गुनी हो जाएगी, लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगी, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे मिथ्स आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको सीधी सी बात बताऊं कि कॉफ़ी को लहसुन के साथ या फिर अदरक के साथ या किसी भी चीज़ के साथ मिक्स करना बिल्कुल गलत है। उससे आपको फूड एलर्जी हो सकती है, फूड इंटॉलरेंस हो सकती है, स्किन पे रैशेस हो सकते हैं और आपको बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं और ये आपको अल्सरेशन पैदा कर सकती है। तो कॉफ़ी को किसी के साथ मिक्स करके कंज्यूम करना फॉर एनी सेक्सुअल पर्पज़ या स्ट्रेंथ पर्पज़, ये बिल्कुल गलत है, क्लिनिकली गलत है। इसके मेडिकली अपने बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं और इसको किसी भी तरीके से अप्रूव नहीं किया जा सकता, एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। अब हम दूसरी बात पे आते हैं। देखो, सेक्सुअल वीकनेस या सेक्स के दौरान जो कमज़ोरी है उसके अपने बुनियादी कारण होते हैं, तो पहले उनको भी समझना होगा। <clears throat> जैसे कि आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, आपको एंजाइटी हो सकती है, आपको परफॉर्मेंस एंजाइटी हो सकती है, या फिर आपका जो फोर प्ले का टाइम है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, कोई आपको फियर हो सकता है, आप किसी ऐसे प्लेस पे हो सकते हैं कि जो सेफ़ नहीं है, सिक्योर नहीं है, या आप किसी ऐसे इंसान के साथ हो सकते हैं कि जो जो मतलब आप उसको मेंटली फिजिकली बिलोंग नहीं करते, कोई बॉन्डेशन नहीं है, पहले से आप नहीं जानते, तो फिर आपको एंजाइटी होगी, इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि सेक्स आप परफॉर्म ही ना कर पाओ। तो ये कोई पहली बात तो नामर्दगी नहीं है, आपको कोई कमज़ोरी नहीं है, आपको कोई बीमारी नहीं है, ये स्पेसिफिक कंडीशनल है, ये कंडीशंस की वजह से हुआ है। इसको ठीक करने के लिए आप अटैचमेंट, पार्टनर के साथ अटैचमेंट होना चाहिए, इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, फोर प्ले होना चाहिए और टाइम गुजरना चाहिए। और जब ये सब चीज़ें आएंगी तो शायद वो चीज़ नॉर्मली एग्जीक्यूट हो जाएगी। लेकिन फिर भी कुछ लोग यदि कॉफ़ी लेना चाहते हैं तो आप कॉफ़ी पी सकते हैं। नॉर्मल कॉफ़ी, मिल्क वाली कॉफ़ी आप लें तो आ, उससे क्या होगा, स्टिमुलेशन थोड़ा सा आ, अच्छा होता है और आपको एनर्जेटिक लगेगा। और आप प्रॉपर एक नॉर्मल कॉफ़ी ले सकते हैं, दूध वाली आ, मतलब शुगर वाली coffee, so that is okay. और कॉफ़ी से आप जानते हो कि स्टिमुलेशन होता है, आ, उससे आप थोड़ा सा एनर्जेटिक होते हैं और आपका जो परफॉर्मेंस है आ, कुछ हद तक बेटर हो सकता है, बढ़ सकता है। There is no harm in this, but black coffee is not recommended. और कॉफ़ी किसी के साथ मिक्स करके is not recommended. और इसका नुकसान ये हो सकता है आपको कि कॉफ़ी की यदि आपने डोज बहुत ज़्यादा कर दी तो सेक्स के दौरान आपको एनजाइटी हो सकती है, पैल्पिटेशन हो सकता है, आपकी धड़कन बढ़ सकती है, आपका पल्स रेट बढ़ सकता है, आपका बी पी बढ़ सकता है और आपको डिसोरिएंटेशन हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है। तो पता लगा कॉफ़ी का आपने ओवरडोज कर लिया, परफॉर्मेंस बेटर होने के कारण की बजाय आपको एनजाइटी हो गई, आपको दूसरी प्रॉब्लम हो गई और एनजाइटी की वजह से आप परफॉर्म ना कर पाए। तो कॉफ़ी कभी भी एक चम्मच से ज़्यादा ना कंज्यूम करें एक बार में। एक चम्मच नॉर्मल या फिर आधा चम्मच कॉफ़ी आप ले सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनल नॉर्मल जो कॉफ़ी आप बनाते हैं, मिल्क वाली कॉफ़ी, वही आप लें। और खाली पेट कॉफ़ी अवॉइड करें क्योंकि उससे आपको हाइपर एसिडिटी हो सकती है। लगातार लंबे समय तक ब्लैक कॉफ़ी या खाली पेट कॉफ़ी पीने से आपको अल्सरेशन हो सकता है। Thank you very much and take care yourself.